Hello friend, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी और आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसा नाश्ता जिसके लिए ना आलू की ज़रूरत होगी ना ही बेसन की। अगर आप आलू और बेसन का नाश्ता खा खा के बोर हो चुके हैं, कुछ नया खाना चाहते हैं, कुछ टेस्टी खाना चाहते हैं, तो इस रेसिपी को ध्यानपूर्वक देखना, क्योंकि आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं बिल्कुल यूनिक रेसिपी जो बहुत ज़्यादा चटपटी कुरकुरी करारी होने के साथ साथ प्रोटीन से भरपूर होगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फायदा उठा पाए सबसे पहले। तो यहाँ पे मैंने लिया है अदरक, जो मैंने इस तरह से कट कर लिया है। ये 3 इंच की अदरक थी। यहाँ पे हमने 5 कलियां लहसुन की ली है, जिसको मैंने छिलके के साथ इसलिए लिया है क्योंकि हमारा लहसुन नया वाला लहसुन है, उसका जो छिलका है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है और पतला है। अगर आपका लहसुन पुराना वाला है और उसका छिलका पीला वाला है तो आप इसको उतार लेना। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, एक मिक्सी का जार ले लेंगे, उसके अंदर हम इसको ट्रांसफर करेंगे। अब इसके बाद हम इसके अंदर क्या डालेंगे आपको बताते हैं। तो फ्रेंड, अब इसमें हम डालेंगे 250 ग्राम भुट्टे के दाने, जो मैंने अगर नाप में बताऊं तो 2 भुट्टे के दाने को निकाल लिया है और धूप में सुखा लिया है 2 से 3 घंटे, ताकि इसकी जो नमी है, मॉइस्चर है, वो खत्म हो जाए। अगर आपके पास भुट्टे के दाने ना हो तो आप इसकी जगह पे चना भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो देसी चना आता है उसको सेम मात्रा में डाल लेना। तो नाप में 1 कटोरी है, इसको हम डाल देंगे और यहाँ पे हम कोई भी पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसको कवर कर देंगे और इसको हमें अच्छे से पीस लेना है। तो चलिए पीस के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड, ये देखिए मैंने इसको पीस लिया है। इस तरह से रखना है आपको, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हल्का सा दरदरा होना चाहिए। तो देखिए इस तरह से मैंने मिक्सी को 3 से 4 बार रोक के इस तरह से पीस लिया। चलते हैं गैस की तरफ, आगे का हम गैस पे करेंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो फ्रेंड, आ गए गैस की तरफ। एक पैन रखा है, उसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून तक ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे चौथाई चम्मच हींग। हींग को तड़कने देंगे। अब इसमें हम डालेंगे प्याज, एक मीडियम साइज की प्याज है जिसको हमने मोटा मोटा कट कर लिया, ये डाल देंगे। और यहाँ पे हमें प्याज को अच्छे से पकाना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और बहुत ही प्यारा सा कलर आ जाए। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे प्याज हमने इस तरह से पका लिया है, हल्का हल्का सा गुलाबी गुलाबी सा कलर आ चुका है, बहुत ज़्यादा काला करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे हमें प्याज का कच्चापन दूर करना था और इसे हल्का सा हमने लाइट बिल्कुल गोल्डन किया है। अब इसमें हमारा जो ये मिश्रण था ये हम डाल देंगे सारा का सारा और इसको हम घड़ी देख के 2 से 3 मिनट तक भूनेंगे ताकि इसका जो बहुत ही प्यारा सा खुशबू भी आ जाए और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आए। तो यहाँ पे हमें इसको बढ़िया तरीके से भूनना है और कुछ भी नहीं इसके अंदर डालना है। तो बाकी बचा जो जार में लगा है उसको भी हम निकाल लेते हैं फटाफट। ये देखिए अब इसको हम बढ़िया तरीके से भूनेंगे। तो गैस के फ्लेम को लो करते हुए हमें इसे कंटिन्यू चलाते हुए 2 से 3 मिनट तक भूनना है ताकि ये बहुत ही प्यारा सा टेस्ट आए निकल कर।
तो फ्रेंड 2 से 3 मिनट हो चुका है, ये हमारा अच्छे से भुन गया है। गैस के फ्लेम को लो करके भूनना है ताकि ये जले ना। तो यहाँ पे हमें इसको बिल्कुल कलर में नहीं लाना है, बस इसका कच्चापन दूर हो गया है और ये बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, फिर इसके बाद आधा चम्मच टर्मरिक पाउडर कलर के लिए। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से राई के दाने जो इस तरह से बारीक होते हैं, हाफ टी स्पून तक। और अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच सौंफ, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और वापस से हम मसालों को 10 सेकंड भून लेंगे ताकि मसालों का भी कच्चापन दूर हो जाए। अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो ये गया हमारा हाफ टी स्पून तक नमक। और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना, जितना नमक आप लोग खाते हैं। तो मुझे ज़्यादा नमक नहीं पसंद है, इसलिए मैंने हाफ टी स्पून डाला है। अगर आप लोग थोड़ा सा तेज़ नमक खाते हैं तो आप थोड़ा नमक और डाल सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे जो मेरा होम मेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से चलाते रहेंगे, गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और फिर भी इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे क्योंकि हमारा पैन गर्म है और हमें इसको जलाना नहीं है। तो चलिए एक बर्तन में इसको निकाल कर ट्रांसफर कर लेते हैं। तो फ्रेंड इस तरह से निकाल लें, जब तक ये ठंडा होगा हम इसे साइड में रख देंगे और आगे का काम करेंगे। तो फ्रेंड एक बड़े साइज का बर्तन ले लेंगे। अब इसके अंदर हम डालेंगे 1 कटोरी मैदा जो हमने छान के लिया है, चौथाई चम्मच टर्मरिक पाउडर ताकि अच्छा सा कलर आ जाए, हाफ टी स्पून तक नमक, थोड़ा सा गर्म ऑयल, लमसम 2 से 3 बूंद काफ़ी है। अब इसके बाद सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो अजवाइन भी डाल सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका बैटर बनाएंगे। तो यहाँ पे हमें एक साथ पानी नहीं ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालना है। तो 1 कप पानी डाल दिया, इसे अच्छे तरीके से हम फेंट लेंगे। तो थोड़ी सी मुझे हल्दी कम लग रही तो मैं हल्दी डालूंगी और। तो फ्रेंड अब इसमें हम थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर और डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे। तो थोड़ा सा पानी और डालेंगे, काफ़ी थिक लग रहा है। तो यहाँ पे हमें ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा बनाना है ना बहुत ज़्यादा पतला बनाना है। इस तरह से अपने बैटर को हम फेंट लेंगे ताकि इसमें जो लम्स पड़े हैं वो निकल जाएं। तो इस तरह से ये हमारा तैयार हो चुका है बैटर। अब इसको हम 5 मिनट का टाइम देंगे ताकि ये फूल जाए। अगर आपको ज़्यादा जल्दी तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या सोडे का इस्तेमाल करके यूज़ कर सकते हैं और तुरंत बना सकते हैं, लेकिन मैं इसे नेचुरल तरीके से फूलने दूंगी। तो 5 मिनट हम कवर करके रख देंगे, 5 मिनट बाद चेक करेंगे। तो फ्रेंड 5 मिनट हो चुका है, ये अपने बैटर को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से फूल चुका है। अब ये जो हमारा पाउडर था जो हमने बना के रखा था, ये हम इसके अंदर सारा का सारा ऐड कर देंगे और इसको हम फिर से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे हमें पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है, इसको हमें बढ़िया तरीके से मिला लेना है। तो यहाँ पे ये देखिए पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये इतने अच्छे से ये हो चुका है। ये देखिए।
देख रहे हैं आप लोग, इस तरीके से आपका होना चाहिए बैटर। और अब हम इसे वापस से 1 मिनट का और टाइम देंगे ताकि सारी चीज़ें हमारी मिल जाएं और सारा टेस्ट हमारा बिल्कुल आपस में एक दूसरे को समा जाए। तो चलिए 1 मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे। तो फ्रेंड 1 मिनट हो चुका है, देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिल गई हैं। अब इसको हम शेप देंगे। तो यहाँ पे हमें इसको इस तरह से अपने हाथों को ग्रीस करके बनाना है ताकि ये चिपके ना। और ये देखिए इस तरह से हम लेंगे मिश्रण को और बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से प्रेस करेंगे। तो आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं, आपकी अपनी मर्जी है आप इसे किस शेप में बनाएंगे। तो यहाँ पे आपको इस तरह से इसको फ्लैट कर देना है। ये देखिए इस तरह से परफेक्ट। देख रहे हैं आप लोग कितना खूबसूरत लग रहा है। और इसे हमें चारों तरफ से हल्का हल्का सा प्रेस कर देना है। तो ये रेडी हो चुका है। अब इसे हम एक बर्तन में रख लेंगे। आप चाहें तो तुरंत बना के डालते जाए या इस तरह से बना के रख सकते हैं। तो चलिए दूसरा भी बता देते हैं। तो ये थोड़ा सा इसके अंदर भुट्टे के दाने पड़े हैं तो वो हल्का सा चिपकते हैं, इसीलिए हमें इसको हल्का सा ऑयल लगाकर ही बनाना है। तो यहाँ पे आप इसका साइज अपने हिसाब से रख सकते हैं जिस तरीके से आपको चाहिए। तो यहाँ पे मैं इसको इस तरह से बनाऊंगी, ये देखिए। तो चलिए सारे बना लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड इस तरह से बना के आप फ्रिज में भी लगा सकते हैं। आधा मिश्रण मैंने रख दिया, उसको मैं बाद में बनाऊंगी। इतने मैंने बना लिया। चलते हैं गैस की तरफ, आपको कम तेल में बना के दिखाएंगे, हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ, एक पैन रखा है, इस तरह से ओपन रखना है। अब तेल को हमने बहुत ज़्यादा नहीं लिया है भर के, थोड़ा सा तेल लिया। अब इसको गर्म हो जाने तो तेल हमारा गर्म हो गया। इस तरह से हम अपने तैयार नाश्ते को इसके अंदर लगा देंगे। तो यहाँ पे हमने बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बनाया है, बहुत ज़्यादा छोटा नहीं बनाया है। आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं, आपकी अपनी मर्जी है। अब इसे हम बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे, धीमे धीमे आंच पर 2 मिनट तक पकने देंगे, फिर उसके बाद टर्न करेंगे। अगर आपका पैन बड़ा है तो आप इसे एक बार में बना सकते हैं, मेरा पैन छोटा है तो इसीलिए मैं इसे 2 ऐसे से बनाऊंगी। तो फ्रेंड 1 से 2 मिनट हो चुका है। अब इसको हम टर्न कर देंगे। देखिए कितना प्यारा कलर आ चुका है। इस तरह से देख सकते हैं आप लोग कितना खूबसूरत सा कलर आया है। अब इसे हम दूसरे साइड से भी अच्छे से कुक कर लेंगे 2 मिनट। तो मुश्किल से इसे बनने में 4 मिनट लगता है। तो फ्रेंड 2 मिनट हो चुका है। देखिए दूसरे साइड से भी दिखा देते हैं आपको कितना अच्छा कलर आ चुका है। अब हम इसे फटाफट निकाल लेंगे अपने बर्तन में। और ये देखिए इसका कलर कितना खूबसूरत सा आ गया है। तो यहाँ पे हमें इसका एक्स्ट्रा तेल बिल्कुल भी नहीं चाहिए, इसीलिए हम साइड निकल के निकालेंगे। तो दोबारा बनाने के लिए हमें तेल को फिर से गर्म करना है। गर्म होने के बाद हम अपना बाकी बचा भी बनाएंगे। तो देखिए तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो सेम हम पहले वाले की तरह इस तरह से डाल देंगे और अपना बाकी बचा भी बनाकर आपको लास्ट में दिखाते हैं, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा डियर।
तो फ्रेंड लीजिए हमारा खूबसूरत सा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसका फाइनल लुक देख लीजिए कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। जितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है देखने में, खाने में से ज़्यादा टेस्टी है, चटपटा है, कुरकुरा है, करारा है। आप इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं। मेरे पास हरा धनिया अवेलेबल नहीं था तो मैंने नहीं डाला। तो ये देखिए कितना क्यूट लग रहा है और इस तरीके से आप बना के इसे पूरे महीने स्टोर भी कर सकते हैं। तो देखिए इसका फाइनल लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, ये तो बता ही दिया है। अब आपको दिखाएंगे हम कितना ज़्यादा कुरकुरा और क्रिस्पी है। तो ये देखिए। और दूसरी खासियत ये है कि बहुत ही कम ऑयल सोखता है। तो देखिए इस तरह से हम दोनों हथेलियों के बीच में प्रेस कर रहे हैं तो हमारी हथेलियों में बिल्कुल भी ऑयल नजर नहीं आ रहा है। तो बहुत ज़्यादा कम ऑयल में बना है। और दूसरी बात, बिल्कुल भी ऑयल नहीं सोखता है। मैंने इसे टिश्यू पेपर पे भी नहीं निकाला था, तब भी देखिए ये बिल्कुल ऑयल फ्री लग रहा है। लेकिन ये थोड़ा सा ऑयल में बना है, ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट है, फ्लफी है। इसे बच्चे से लेके बुजुर्ग तक खा सकते हैं। मैंने इसे केचप के साथ सर्व किया, आप इसे ग्रीन चटनी के साथ, चाय के साथ या फिर ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं। तो कैसी लगी रेसिपी जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताना। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं बहुत ही आसान रेसिपी के साथ। तब तक वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए फैमिली एंड फ्रेंड के साथ। Love you all, bye and take care.